हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम आपको WhatsApp प्राइवेसी के बारे में बताएंगे कि WhatsApp पर जो सेटिंग है, सेटिंग में जो प्राइवेसी का ऑप्शन है उस पर आखिरकार होता क्या है। तो उसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको WhatsApp पर जाना है। WhatsApp पर जाने के बाद यहाँ पर आप लोगों को देखने के लिए मिल रहे हैं थ्री डॉट्स। अगर आप लोग इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस आप लोगों को हैं यहाँ पर देखने के लिए मिलते हैं, लेकिन आपको यहाँ पर नहीं जाना है, ओनली सेटिंग पर आप लोगों को क्लिक करना है। सेटिंग पर क्लिक करने के बाद हम आपको प्राइवेसी के बारे में बताएंगे। तो प्राइवेसी में कितने ऑप्शन होते हैं आप लोग खुद देख सकते हो। आज हम इन्हीं के बारे में आप लोगों को बताएंगे। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर जो है लास्ट सीन ऑनलाइन, तो इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो काफ़ी सारे ऑप्शंस आ गए हैं। इस पर आप लोगों को एवरीवन पर अगर आप क्लिक करते हो तो आपको हर कोई ऑनलाइन देख सकता है। माई कॉन्टैक्ट पर करते हो तो आप लोग जिन्हें सेलेक्ट करते हो ओनली वही आप लोगों के जो है ऑनलाइन देख सकता है। अगर आप लोग माई कॉन्टैक्ट एक्सप्लेट पर अगर आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर जो है आप लोगों को ऑनलाइन जिन पर आप टिक करते हो वो आप लोगों को ऑनलाइन देख पाएंगे, बाद बाकी आप लोगों को ऑनलाइन नहीं देख पाएंगे। हमने यहाँ पर नो बॉडी पर क्लिक करके रखा है ताकि हमको कोई ऑनलाइन ना देख पाए। और जो यहाँ पर सेम एज लास्ट सीन है, अगर आप यहाँ पर क्लिक करते हो, एवरी वन पर अगर आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर आप लोगों का हर कोई ऑनलाइन देख पाएगा। अगर आप यहाँ पर क्लिक करते हो तो आपको ऑनलाइन ज़्यादा कोई नहीं देख पाएगा, जिनको आपको सेव नंबर है वही आप लोगों का ऑनलाइन देख पाएंगे। और अगली आता है प्रोफाइल फ़ोटो। अगर आप प्रोफाइल फ़ोटो पर क्लिक करते हो, सेम ऑप्शंस यहाँ पर भी हैं आप लोगों को जो है इस पर अगर आप लोग प्रोफाइल फ़ोटो आप लोगों को किस किस को दिखानी है, किसको नहीं दिखानी है, इस पर आप लोगों को बात करते हैं। तो यहाँ पर अगर आप है एवरीवन पर अगर आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर आप लोगों की जो प्रोफाइल फ़ोटो है हर कोई देख पाएगा। और अगर माई कॉन्टैक्ट पर आप लोग क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपकी profile photo only tick mark वाले ही देख पाएंगे। और अगर आप माई कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट्स पर आप लोग क्लिक करते हो तो आप लोग यहाँ पर टिक करोगे ओनली वही आप लोगों के जो है प्राइवेसी आप लोगों की जो फ़ोटो है डीपी पर लगी है वो आप लोगों की देख पाएंगे। नो बॉडी पर क्लिक करते हो तो आपकी जो प्रोफाइल फ़ोटो है वो कोई भी नहीं देख पाएगा। और अगर आप यहाँ पर यहाँ पर आप लोगों को स्टेटस का ऑप्शन दिखता है, स्टेटस पर भी सेम यही है, बट यहाँ पर हम लोगों को तीन ऑप्शंस देखने के लिए मिलते हैं। आप लोगों को जो अकाउंट है, आप लोगों का जो जिन्होंने आपका नंबर सेव कर रखा है ओनली वही आप लोगों के स्टेटस देख पाएंगे। ओनली अगर आप शेयर विद पर करते हो तो आप लोग जिनको टिक करेंगे ओनली वही आप लोगों के जो स्टेटस देख पाएंगे। अगर आप माई कॉन्टैक्ट पर करते हो जिनको आप लोग टिक करते हो वो आपके स्टेटस नहीं देख पाएंगे, बाद बाकी आप लोगों के सभी लोग स्टेटस देख लेंगे। इस तरीके से इसमें होता है। और आप लोगों को क्या है, रीड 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 टेक्स्ट, आप लोग अगर आप इस पर क्लिक करते हो तो आप लोगों से जो है यहाँ पर अगर आप क्लिक करते हो, ये ऑप्शंस किस लिए होता है कि अगर आप लोगों को किसी की स्टेटस देखने हैं, अगर आप लोग उसे पता ना चले कि हम लोग उनका स्टेटस देख रहे हैं, तो अगर आप लोग इसको ऑन करके रखते हो तो उसे पता नहीं चलेगा कि आप लोग उसके स्टेटस देख रहे हो। और यहाँ पर एक और वेस्ट है, यहाँ पर अगर आप देख सकते हो, यहाँ पर मैसेज टाइमर, अगर आप लोगों को बिजनेस करते हो या किसी भी स्टेप पर जानते हो, अगर आप लोगों के जो मैसेज हैं, अगर आप चाहते हो कि व्हाट्सअप चैट अपने आप डिलीट हो जाए तो आप उस पर टाइमर लगा सकते हो कितने दिनों में वो अपने आप डिलीट हो जाए। और आगे आप लोगों को यहाँ पर ऑप्शंस देखने के लिए मिलेंगे ग्रुप। ग्रुप पर भी सेम वही तीन ऑप्शंस हैं। आप लोग किस किस, अगर आपको सभी लोग ग्रुप पर डालना चाहते हैं तो यहाँ पर आप एवरी वन पर क्लिक करो। और अगर आप लोगों को जो ग्रुप में ओनली जिनका आपने नंबर सेव किया है वही आप लोगों को डालें तो आप माई कॉन्टैक्ट पर क्लिक करते हैं। अगर आप लोग चाहते हैं कि हमारा नंबर जो है जिन्हें हम चाहते हैं, जिन्हें मतलब हमने टिक करके रखा है, ओनली वही हमारा जो नंबर है ग्रुप पर डालें, तो उस पर आपको माई कॉन्टैक्ट पर क्लिक करना है। आगे हम चलते हैं तो हम लोगों को लाइव लोकेशन देखने के लिए मिलती है। लाइव लोकेशन में आप लोगों को क्या करना है कि अगर आप कहीं जाते हो तो आप लोगों को जो है लाइव लोकेशन स्क्रीनशॉट करके भेज सकते हो, तो उससे वो लोग हैं आपका पता लगा सकते हैं अगर आप कहीं गुम हो गए हो तो। आगे चलते हैं तो यहाँ पर ऐप लॉक है, यहाँ पर आप लोग जो है व्हाट्सएप के जो स्क्रीन पर लॉक है वो यहाँ से आप लोग ऐप लॉक लगा सकते हो। और यहाँ पर है चैट लॉक, अगर आप चैट पर भी लॉक लगाना चाहते हो तो यहाँ चैट लॉक का ऑप्शन दिख रहा है, आप लोग चैट पर भी अपनी पर्सनल चैट पर है जो लॉक लगा सकते हो। कैसी लगी आज की वीडियो? आशा करती हूँ कि अच्छी लगी होगी। अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब करके लाइक ज़रूर कर देना। धन्यवाद।